नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर में मारे गए 64 लोगों के शव कड़ी सुरक्षा के बीच उनके परिजन को सौंप दिए गए। अधिकारियों ने बताया कि मई में जाति हिंसा का शिकार लोगों के शव मॉर्चुरी में रखे थे। आदिवासी एकता समिति ने अंतिम संस्कार के लिए शुक्रवार को सुबह 5 बजे से शाम 5 बजे तक सदर हिल्स कांगपोकपी में 12 घंटे के पूर्ण बंद का आह्वान किया। समिति ने आम जनता से सहयोग करने की अपील की। हिंसा की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट ने समिति बनाई है। इसकी रिपोर्ट के अनुसार राज्य में हिंसा के दौरान 175 मौतें हुई है। एक शवों की पहचान की गई। इम्फाल के जेएनआईएमएस और रिम्स अस्पतालों में रखे गए कुकी समुदाय के 60 सदस्यों के शवों को मणिपुर पुलिस और सेना की असम राइफल्स इकाई की कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच एयरलिफ्ट कर लाया गया। अधिकारियों ने बताया कि आदिवासियों के प्रभुत्व वाले जिले चूराचांदपुर की मॉर्चुरी में रखे मैतेई समुदाय के लोगों के 4 शव भी इम्फाल लाए गए। अंतिम संस्कार के लिए शव उनके परिवारों को सौंप दिए गए। आदिवासी एकता समिति ने एक बयान में कहा कि कुकी भाइयों का अंतिम संस्कार शुक्रवार को फैजांग के शहीद कब्रिस्तान में किया जाएगा। इसमें कहा गया है कि इमरजेंसी सेवाओं और अंतिम संस्कार पार्टियों को बंद के दायरे से छूट दी जाएगी।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।